हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? तो आज करीबन मैं सुबह आठ बजे उठी थी और उठने के बाद आज मेरा ना सुबह सुबह उठ के वैसे मैं नहा लेती हूँ, बट आज मेरा नहाने का मन नहीं कर रहा था, तो मैं अपना पहले का सोचा कि साफ़ सफाई कर लूँ। एक्चुअली हुआ क्या, मैं आपको बताती हूँ मैं क्यों नहीं नहाई। नहाने का भी एक कारण है कि मैं सुबह नहीं नहा पाई। इसका रीज़न ये था कि जो हमारा पानी था ना टंकी का, वो ख़त्म हो गया। एक्चुअली क्या होता है, हमारे यहाँ पानी ना दो बार आता है, एक बार सुबह आता है करीबन साढ़े नौ बजे और उसके बाद चार बजे के आसपास भी आता है। तो पानी की टंकी में पानी हो गया हमारा ख़त्म और फिर पानी हमारा आता है साढ़े नौ बजे। तो मैं सुबह आठ बजे उठी थी, तो मुझे पता था कि मैं अब नहा ही नहीं पाऊँगी सुबह सुबह। तो मैं कहा चलो अपने रूटीन जो वर्क है, घर के जो काम है, हम वो ही कर लेते हैं, निपटा लेते हैं। तो मैंने अपना ना बिस्तरा बना दिया था और बिस्तरा बनाने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हो मैं अपनी जो रजाइयाँ कंबल है उनको ना तय करके पहले मैं ना क्या करती थी, कमरे में ही नीचे साइड में रख देती थी, अब मैं स्टोर रूम में रख देती हूँ क्योंकि अब ना जैसे इतनी सर्दी नहीं रही, मतलब अब ना जैसे शाम को जैसे सोते हुए हम ओढ़ लेते हैं, लेकिन वैसे नहीं रहा कि आपको दिन में भी ओढ़ना ही है। इसीलिए स्टोर रूम में पीछे जो ये संदूक आपको दिख रहा होगा, इसके ऊपर मैं सारे के सारे जितने भी ब्लैंकेट्स हैं अच्छे से तय करके यहाँ पे लगा देती हूँ ताकि अंदर कमरा थोड़ा खाली खाली सा लगे, वरना कमरा ना काफ़ी कंजस्टेड सा हो जाता है। तो यहाँ पे देखिए मैं कमरे में आ गई हूँ और ये बोल्स्टर्स बोलते हैं इनको, ये मैं ना दिवाली पे पिछले साल लेकर आई थी और फिर मैंने जब घर में ना जैसे ये टाइल्स वगैरह का काम चल रहा था तो मैंने उठा के पीछे स्टोर रूम में रख दिए थे। तो आज मेरा मन किया चलो थोड़ा सा अच्छे से घर को थोड़ा सा साफ़ सुथरा करके डेकोरेशन भी कर देते हैं। तो ये टेडी बियर भी मैंने यहाँ साइड में लगा दिया। और अभी ये विहान के क्या होता है ना, पूरे <laughs> पूरा दिन ही खिलौने खिलौने हमेशा ज़मीन पे हमेशा ही मिलते हैं। तो यहाँ पे देखिए कितने सारे विहान के टॉयज़ हैं। बट एक चीज़ की सच में मुझे दिल से खुशी मिली है कि इस बार जो मैं विहान के लिए टॉय लाई हूँ ना, वो विहान को बहुत ज़्यादा पसंद भी आया है और विहान उसके साथ खुश हो, बहुत खुशी खुशी खेलता भी है। तो लेकिन अभी एक बार के लिए मैं रख देती हूँ, जब इसका मन होगा बाद में मैं निकाल दूँगी, क्योंकि अच्छा नहीं लगता ज़मीन पे हर जगह टॉयज़ टॉयज़ बच्चे के खिलौने बिखरे हो। मतलब जब मेरा ना नया वाला घर तैयार होगा ना, उसमें मैंने सोच रखा है कि मैं विहान के लिए एक स्पेशल कमरा बनाऊंगी जिसमें विहान के कल, जैसे छोटे बच्चे के हिसाब से ही जैसे मैं वॉलपेपर सजाऊंगी और उसमें टॉयज़ वगैरह ला के उसका टेंट हाउस सजा के बहुत ही सुंदर सा मैं उसका कमरा बनाने वाली हूँ। मतलब काफ़ी कुछ सोच तो रखा है, देखती हूँ, उम्मीद तो करती हूँ इस साल मेरी इच्छा पूरी हो जाए। और यहाँ पे देखिए मैं झाड़ू लगा लेती हूँ कमरे में थोड़ा सा। और इसके बाद यहाँ पे जो खाली स्पेस सामने आपको दिख रहा है, यहाँ पे ना कुर्सियाँ आ जाएंगी। तो यहाँ पे देखिए हम चेयर्स लगा देते हैं, क्योंकि ना पहले ना जब मैं यहाँ पे आई थी ना तो मैंने यहाँ सोफ़े लगा दिए थे, तो सोफ़ों के बाद ना कमरा काफ़ी भरा भरा ज़्यादा हो गया था थोड़ा, फिर विहान को भी तो खेलने के लिए स्पेस चाहिए होता है, इसीलिए फिर मैंने क्या किया कि एक जो बड़ा सोफ़ा था वो मैंने मेरे भाई के घर भिजवा दिया था। बाकी ये दो छोटे सोफ़े मैंने रख लिए थे और ये कुर्सियाँ यहाँ पे कमरे में है ही, तो इतना स्पेस काफ़ी है जो कमरे में मिल जाता है। तो विहान घूमता रहता है कमरे में। वैसे भी मैं बाहर मतलब लेके तो जाती हूँ, देखिए बीच में मैं सच बताऊँ सर्दियों में तो मैंने बिल्कुल नहीं निकाला विहान को, अब मौसम भी ठीक हो रखा है तो जैसे शाम को ना मैं घूमती हूँ कई बार, जैसे थोड़ा सा इवनिंग वॉक कर लेती हूँ आधा चालीस मिनट, तो साथ में विहान को भी ले जाती हूँ। मैं सोचती हूँ इसकी भी थोड़ी सी आउटिंग हो जाएगी। तो ये देखिए इस कमरे की तो हमने थोड़ी सफाई कर ली है, अब हम पीछे वाले रूम में जाते हैं। तो पीछे वाले रूम में मैंने फ्रिज के ऊपर जो सामान रखा हुआ था वो सारा अच्छे से सेट कर दिया था। यहाँ आपको पता ही है मैं अपनी बुक्स रखती हूँ और ये ट्राईपोड मैंने फ्रिज के ऊपर रख दिया है। और अपने जो चार्जर है मैं एक ना एक यहाँ पर ही रख लेती हूँ, क्योंकि ना मुझे याद रहता है। एक्चुअली होता क्या है कि हमारी आदत होती है, जो चीज़ हमें जहाँ रखने की आदत है ना हम वहीं रखनी चाहिए, क्योंकि कई बार क्या होता है जैसे मम्मी सफाई कर देते हैं और वो उठा के कहीं और रख देते हैं, तो मेरा बहुत टाइम ख़राब होता है ढूंढने में, क्योंकि मेरे को याद रहता है कि मुझे पता है कि मेरे ना जैसे चार्जर है या फिर घर को लगाने का लॉक है, ये छुटपुट सामान मेरा फ्रिज के ऊपर ही रहता है। तो ये छोटे मोटे ये देख सकते हो ब्लैंकेट्स थे जो कि सोफ़े पे रखे हुए थे, इनको भी मैं उठा के पीछे स्टोर रूम में लगा देती हूँ, क्योंकि अब इतनी ठंड रही नहीं है तो इनकी अब वैसे भी अब ज़रूरत भी नहीं है। तो यहाँ पे देखिए मैं ऊपर यहाँ पे सेट करने लग रही हूँ इनको भी। तो अभी सफाई मैं करने लग रही हूँ। अभी मैं एक छोटा सा प्रोडक्ट का रिव्यू दूंगी और फिर मैं आपसे मिलती हूँ।
हेलो एवरीवन, क्या आपको लगता है कि आपके जॉइंट्स में पेन है? जैसे ही आप थोड़ा सा वॉक करने जाते हो तो आपके घुटने आपका साथ छोड़ देते हैं। आपको लगता है कि आपको रात को नींद भी अच्छे से नहीं आती है, सात घंटे की जो नींद होती है जो एज ए ह्यूमन बीइंग सबको लेनी चाहिए वो तो बिल्कुल भी नहीं आती है, टाइम पर नींद बिल्कुल नहीं आती है, आपको स्लीप डिसऑर्डर की दिक्कत है। इसके अलावा आपको मधुमेह यानी कि डायबिटीज की दिक्कत है, आपका बीपी कभी बहुत ज्यादा हाई रहता है या फिर कुछ लोगों का बीपी लो रहता है तो बीपी की दिक्कत भी आपको रहती है। डाइजेशन आपका बिल्कुल भी ठीक नहीं रहता है, आप कुछ भी खाया पिया रहता है तो आपको कॉन्स्टिपेशन हो जाती है, आपका बिल्कुल भी हमेशा आपको ब्लोटेड फील होता है, आपको लगता है कि आपका डाइजेशन भी बिल्कुल ही खराब है और आपको लगता है कि जैसे ही सर्दियां शुरू होती है, ठंड का मौसम शुरू होता है तो सबसे पहले आप ही बीमार पड़ते हो, क्योंकि आपका इम्यून सिस्टम बहुत ही ज्यादा कमजोर है। अगर लगभग लगभग आपको इनमें से एक दो दिक्कतों का सामना भी करना पड़ रहा है तो मैं आज आपके लिए लेकर आई हूँ ये Nature Sure की तरफ से प्रीमियम kalonji ब्लैक सीड टैबलेट्स जो कि बहुत ही अच्छी और यूजफुल है। तो चलिए हम इनको अभी ओपन करते हैं ऑन कैमरा और मैं आपको इनके फ़ायदे बताती हूँ।
Nature sure premium kalonji black seed tablets जो है, इनको अगर आप डेली यूज़ करते हो तो इससे आपकी बॉडी काफ़ी स्ट्रेंथ हो जाती है और कई तरीके की बीमारियाँ से आप बिल्कुल बच जाते हो। आपका इम्यूनिटी बूस्टअप हो जाता है, आपका स्टेमिना बहुत अच्छा हो जाता है, आपका ब्लड प्रेशर और हार्ट की हेल्थ अच्छी हो जाती है। ये आपकी डायबिटीज़ को भी मेंटेन करने में, मैनेज करने में हेल्प करती है। इसके अलावा आपके जो जॉइंट्स में पेन रहता है, बोन्स में दर्द रहता है, वो भी बिल्कुल ठीक कर देता है। इसके अलावा आप अगर आप डेली यूज़ में एक से दो टैबलेट्स डेली पानी के साथ लेते हो तो आपका जो माइंड है काफ़ी फ्रेश फील करता है, क्योंकि आपको डाइजेशन से रिलेटेड है जो दिक्कतें होती है वो बिल्कुल नहीं होती है। आपका जो ब्रेन हेल्थ है वो अच्छी हो जाती है। इसके अलावा आपका जो स्लीपिंग पैटर्न होता है वो बहुत अच्छा हो जाता है, आपको नींद बहुत ज़्यादा अच्छी आने वाली है। तो इसके बहुत ही ज़्यादा फ़ायदे हैं, मतलब बिल्कुल भी मतलब इसे मत छोड़िएगा। एक टैबलेट में आपको 300 सौ एम जी कलौंजी सीड एक्सट्रैक्ट मिलता है, तो आप दो टैबलेट्स डेली ले सकते हो, दो से तीन टैबलेट्स ले सकते हो, आपको दिन में एक से दो बार आप ले सकते हो। हाँ, बस आप ये ध्यान रखिएगा, अगर आप प्रेग्नेंट लेडीज़ है या लैक्टेटिंग मदर है तो आप कुछ टाइम रुक के लीजिएगा, या आपको कोई बहुत ही हेल्थ इशू है तो एक बार आप अपनी डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट कर लीजिएगा। बाकी बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है, तीन साल का आपको इसका लाइफ स्पैन मिल जाता है, बहुत जल्दी ख़राब भी नहीं होता और इसके फ़ायदे तो बहुत ही अच्छे हैं। तो देखिए मैं यहाँ पे आपको ओपन करके दिखा रही हूँ, ये टैबलेट्स दिखने में भी कितनी ज़्यादा अच्छी लग रही है और दिखने में जितनी अच्छी लग रही है इसका फ़ायदे और बेनिफिट्स भी उससे भी ज़्यादा हैं, तो बहुत ही ज़्यादा अच्छे फ़ायदे हैं। तो मैं तो अपनी मम्मा को रिकमेंड करूँगी कि वो डेली ले लें और इवन मैं भी अब लेना शुरू कर रही हूँ क्योंकि मैं अपनी वेट लॉस जर्नी में हूँ, तो मुझे तो बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलने वाला है। तो जीएमपी सर्टिफाइड है, देख सकते हो आप, आईएसओ सर्टिफाइड है, तो बिल्कुल भी इसके हार्मफुल इफ़ेक्ट्स नहीं है, बहुत ही फ़ायदेमंद है।
तो आपने जान ही लिया होगा कि कितने ज़्यादा फ़ायदे हैं। तो जल्दी से जल्दी मैंने आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, जल्दी से जल्दी जाइए बाय कीजिए, क्योंकि आपको अच्छा खासा डिस्काउंट भी मिलने वाला है और आपको एक बहुत ही अच्छी हेल्थ का एक गिफ्ट मिलने वाला है। तो जल्दी से जल्दी जाइए बाय कीजिए और यूज करके आप मुझे बताइएगा कि आपको कैसे रिजल्ट मिलते हैं। चलिए जी, thank you.
यहाँ पर मैं थो वो जैकेट ना विहान की लेकर आई थी। एक्चुअली विहान को ना थोड़ा सा जुकाम सा लग रहा था, मतलब ठंड की वजह से नहीं है, गर्म ठंडा हो जाता है। कई बार क्या होता है ना, हम थोड़ा जैसे धूप में ले जाते हैं बच्चे को, फिर एकदम से थोड़ा ठंडा सा मौसम हो जाता है, मतलब मौसम बदल एकदम से रहा है। कभी दिन में इतनी तेज़ गर्मी धूप हो जाती है, फिर शाम को इतनी एकदम से ठंड सी हो जाती है। तो इस वजह से ना विहान को हल्की हल्की सी, मतलब ठीक है वैसे बच्चा एक्टिव है, बुखार वुखार कुछ नहीं है, हल्की सी नोज़ी बह रही थी, तो मैं इसको यहाँ पर ये कोट पहना देती हूँ। और विहान पे ये ब्लैक वाला कोट सच में बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगता है, मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आता है, इसमें बड़ा क्यूट लगता है। तो यहाँ पे देख लीजिए मैंने ये एरिया भी थोड़ा सा क्लीन कर दिया था।
थोड़ा सा सोफ़े के आसपास का एरिया बिल्कुल साफ़ हो गया था। ये देखिए यहाँ पे बुक्स बुक्स रखी हुई हैं, सारी मेरी किताबें हैं मेरी पढ़ने की। तो अभी मेरी मम्मी यहाँ पर नहीं थी तो मैं क्या कर रही हूँ, मैं यहाँ पे लगाने लग रही हूँ झाड़ू, क्योंकि सफाई मैं कर लेती हूँ। मैं पता है क्या करती हूँ, रात को सोने से पहले, वैसे कहते हैं कि रात को झाड़ू लगाना नहीं चाहिए, पर मैं शाम सी को ना एक बार फिर भी हल्का हल्का कर देती हूँ, क्योंकि ना छोटा बच्चा ना बहुत खिंड-मिंड मचा देता है, जैसे उसके खिलौने वगैरह, और जैसे उसको विहान को क्या होता है ना, मैं जैसे कुछ खिलाती हूँ तो उसको नहीं खाना होता ना, वो वापस थूक देता है। तो वो फर्श पे जैसे कई बार क्या होता है कि कभी कुछ, कभी अनार के दाने हो गए, कभी अंगूर हो गया, कभी रोटी होगी, तो ज़मीन पे गिर जाती है और उस पर ना फिर मक्खियाँ आ जाती हैं। इसलिए मैं क्या करती हूँ, साथ की साथ साफ उठा देती हूँ थोड़ा सा, फिर झाड़ू वाड़ू, झाड़ू तो ये लगा लो दिन में तीन चार बार हल्का हल्का मैं कर ही देती हूँ। और पोछा तो हमारे घर में दो तीन बार लगता है। आ, मम्मी को मैं बोलती हूँ कि मम्मी जो चप्पल है ना आप बाथरूम की अलग रखा करो, बाहर की चप्पलें ना आप अलग रखा करो, क्योंकि बाहर से चप्पल मिट्टी की आती है ना तो कमरों में सारे पैर छप जाते हैं, जिसकी वजह से बार बार फिर ना झाड़ू लगाना पड़ता है। और मेरी भी ये बुरी आदत है, तो मैंने आज मेरे को यही काम करना है। मैं क्या करूँगी, एक चप्पल ना बाथरूम की बाहर रख दूँगी, जैसे मेरा बाथरूम वॉशरूम है, अगर किसी को भी बाथरूम वॉशरूम जाना होगा तो वो ही चप्पल पहन के अंदर जाना है और वो ही चप्पल पहन के बाहर ही उतारनी है। इससे क्या होगा, क्योंकि बाथरूम में क्या होता है ना, थोड़ा जैसे बाथरूम का फर्श थोड़ा सा गीला गीला सा होता है, तो वहाँ पे जैसे चप्पल थोड़ी गीली हो जाती है तो फिर बाहर पैरों से ना सारा फर्श फिर वैसे ही चिपचिप सा ख़राब हो जाता है, और बाहर से मिट्टी के पाँव आते हैं तो फिर फर्श ख़राब हो जाता है। तो ये देखिए सारे निशान हो रखे हैं। रात को सोने से पहले भी ना मैं एक बार हल्का हल्का झाड़ू मैं फिर भी मार ही देती हूँ, मुझे लगता है फिर ना सुबह सुबह ना घर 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 कुछ ज़्यादा ही वरना फैला फैला सा मिलता है अगर उस टाइम क्लीन ना किया हो तो। तो यहाँ पे देखिए अभी मैंने झाड़ू तो लगा लिया था, मैं फटाफट पोछा लगा लेती हूँ। अब मैं पहले ना पोछा ना काफ़ी टाइम लग जाता था सूखने में, लेकिन अब ना हल्की हल्की सी जैसे थोड़ी गर्मी सी आने लग गई है तो मैं पंखा चला लेती हूँ, तो जल्दी से ही सूख जाता है पोछा। और मैं इतना ज़्यादा गीला गीला वाला पोछा नहीं लगाती, मेरी मम्मा लगाते हैं। मम्मी कहते हैं कि मैं ना बहुत अच्छे से पोछा लगाती हूँ, इसलिए ना मम्मी ज़्यादा पानी यूज़ कर लेते हैं, तो वो टाइम बहुत ज़्यादा लगता है फिर उस पोछे को सूखने में ना। तो यहाँ पे उस कमरे में तो मैंने अच्छे से पोछा लगा लिया था। अब हम ये जो एंट्रेंस का हमारा जो मेन कमरा है, हम यहाँ पर भी थोड़ा सा पोछा लगा लेते हैं, थोड़ी सफाई हो जाएगी। और आप ना मेरे को कमेंट कर रहे थे, कह रहे थे कि आप एक ही टी शर्ट कितनी बार कितने वीडियोस में पहनोगे। एक्चुअली क्या होता है ना, देखो मेरी ना एक दिन में दो वीडियो जा, चली जाती है, मतलब मैं मेरी शूट हो जाती है। तो अब देखो एक दिन में मैंने सुबह जो कपड़े पहने हैं तो ऐसा थोड़ी है कि शाम की वीडियो के लिए मैं कपड़े बदल के दूसरे पहन लूँगी। अब दो वीडियो में इसीलिए कई बार आपको दिखता है कि दो वीडियो में एक ही ड्रेस पहन रखी है, क्योंकि वो सेम डे की मेरी वीडियो होती है। और कई बार क्या होता है, जैसे मैंने वही कपड़े मैंने रात को पहन रखे हैं, अगले दिन सुबह का मैं शूट लेती हूँ तो वो तीसरी वीडियो में भी मेरे वही कपड़े चले जाते हैं। तो ऐसा नहीं होता, मैं चौबीस घंटे ही पहनती हूँ कोई भी ड्रेस है, लेकिन वो वीडियो में आपको लगता है। तो फिर यहाँ पे देखिए मैंने इस कमरे को भी देखिए कितने अच्छे से क्लीन कर दिया है, पूरा अच्छे से देखिए फ्लोर फर्श एकदम साफ़ हो गए हैं, दोनों कमरे पूरे क्लीन हो गए हैं। अब हम पीछे का भी थोड़ा सा बालकनी में भी पोछा लगा देते हैं, वहाँ मैंने झाड़ू लगा दिया था। और इस बालकनी में जो ये स्टोर रूम मैंने बनवाया है ना, सच में इसका बहुत ही ज़्यादा मुझे सुख मिल रहा है, फ़ायदा मिल रहा है, क्योंकि इसमें इतना ज़्यादा मेरा सामान स्टोर हो जाता है ना। तो ये जो सामने आपको छोटी वाली लकड़ की अलमारी दिख रही है ना, इसमें तो मैं विहान के खिलौने, विहान का ही मोस्टली सामान मैंने रखा हुआ है। या फिर जैसे मेरे को कुछ सामान मिलता है ना, प्रमोशनल वीडियोस से मिल जाता है, जैसे शैम्पू, कंडीशनर, तो कई बार मेरे पास ना ज़्यादा हो जाते हैं। जैसे शैम्पू के ना मेरे पास चार चार बोतलें इकट्ठी हो जाती हैं, क्योंकि वीडियो में अब देखो बाथरूम में तो मैं एक ही रखती हूँ, फिर जब वो यूज़ हो जाता है तो मैं दूसरा निकालती हूँ। तो दूसरे जो शैम्पू है वो सारे जैसे कंडीशनर हो गए या क्रीम्स होगी, मैं इसमें लकड़ी वाली अलमारी है मेरी, ये इसमें रख लेती हूँ। जब ख़त्म हो जाता है तब मैं निकालती हूँ। और ये देखो कैसे धीरे धीरे चल रहा है, मेरे पीछे पीछे आ रहा था मोबाइल लेके। तो यहाँ पे आपको पता है यहाँ पे मेरे को कुकर मिला था। ये कुकर अभी मैंने इस घर में मैं यूज़ करना नहीं लगाऊंगी। जब मेरा दूसरा घर कभी तैयार हो जाएगा ना, उसकी रसोई बड़ी रखवाऊंगी। ये रसोई में आएगा नहीं, स्पेस नहीं है, बहुत छोटी रसोई है मेरी, इसीलिए मैंने अभी इसको यूज़ करना नहीं। तो जी अब विहान बाबू यहाँ सो गए हैं, तो हम इस वीडियो का काफ़ी देर हो गई, मैं अब एंडिंग कर रही हूँ वीडियो की, करीबन दो घंटे हो गए। एक्चुअली क्या था ना, बच्चे को सुलाने लग गई थी मैं, अब ये सो गया है मेरा बाबू यहाँ पर। तो अब मैंने वीडियो की थोड़ी सी एडिटिंग करी है बैठ के। तो जी ठीक है जी, हम इस वीडियो का हम यहीं एंड करते हैं। मेरी वीडियो अच्छी लगे तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और दोस्तों में फ्रेंड्स में शेयर भी कर दीजिएगा। अपना खूब सारा ध्यान रखिएगा। Bye bye, take care.